जुड़ रहे हैं। आपने यूजुअली इनको कहीं देखा नहीं होगा। हमारे खास मित्र और पराग पारेख म्यूचुअल फंड के चेयरमैन एंड सीईओ भी हैं हमारे साथ नील पराग पारेख। नील, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमसे बात करने के लिए और शो पे आने के लिए।
धन्यवाद, धन्यवाद और सबको दिवाली की शुभकामनाएं।
नील, सबसे पहले मैं आपसे एक बात पूछना चाहूँगा। मुझे याद है कई साल पहले सबसे पहले अगर कोई इंडियन म्यूचुअल फंड ने अपने इन्वेस्टर्स को विदेशों में इन्वेस्ट करने की अपॉर्चुनिटी दी थी अपने फंड्स के ज़रिए, तो वो आ, आपका म्यूचुअल फंड था, पराग पारेख म्यूचुअल फंड। और उसके बाद हम सब ने देखा कुछ वर्षों में विदेशों में इन्वेस्ट करना, स्पेशली यूएस फंड्स में इन्वेस्ट करना एक एक परंपरा हो गई, एक फैड सा बन गया था इंडियन इन्वेस्टर्स में। अब 30% का फॉल आया है। इनफैक्ट पिछले साल तो बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हो गया था, करीब करीब 30% का फॉल यूएस मार्केट्स में आ चुका है। क्या आप, क्योंकि आप बहुत क्लोजली ट्रैक करते हैं वहाँ के वैल्यूएशंस और अर्निंग्स वगैरह वगैरह, यूएस मार्केट्स में क्या वैल्यू इमर्ज हो रही है? प्योर वैल्यू की बात कर रहा हूँ मैं इस समय।
आ, जी आ, तो आ, आ, हमारे जो इन्वेस्टमेंट्स है वो ज्यादातर टेक स्पेस में ही है और उसमें ही ज्यादा फॉल आए हैं यूएस मार्केट्स में। तो अभी जब ये फॉल आए और जो हम स्टॉक्स होल्ड कर रहे हैं वो मैं बोलता हूँ कि वो मच्योर टेक होते हैं। तो कई ऐसे भी स्टॉक्स आए जो न्यू टेक है जो बहुत जल्दी ऊपर गए विदाउट अर्निंग्स, because funding बहुत इजी थी because of low interest rates. और ये मच्योर टेक जैसे गूगल, अमेजॉन, माइक्रोसॉफ्ट जैसे बिजनेसेस है वो तो बहुत सालों से है और प्रॉफिट बनाते हैं और ग्रोथ भी बहुत अच्छी है। तो ये फॉल के बाद ये एक्चुअली ज्यादा अट्रैक्टिव होने लगे और अगर हम बाय कर सकते थे है फॉरेन स्टॉक्स तो शायद हम बाय कर, कर लेते अभी, पर आरबीआई का लिमिट अभी ब्रीच हो गया है तो हमें रुकावट है फॉरेन इन्वेस्टमेंट्स और करने के लिए।
नील, इंडियन मार्केट्स के वैल्यूएशन की बात करते हैं। मैं एक और बात आपको बहुत कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा, आपके म्यूचुअल फंड बहुत सेलेक्ट फंड चलाते हैं और बहुत ज़्यादा, जैसे कहते हैं ना कि एक फंड हाउस में बहुत सारे अलग अलग फंड्स, इन्वेस्टर्स तो कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभी इन्वेस्टर्स, आपका ऐसा पॉलिसी नहीं है। इस समय आपके फंड्स में large cap, small cap, mid cap, तीनों एरियाज ऑफ द मार्केट जिसे कहते हैं, उन पे वैल्यूएशन की पिक्चर क्या बन के आ रही है आपकी? कौन सा हिस्सा सस्ता है, कौन सा फेयरली प्राइस्ड है, कौन सा महंगा है?
तो इधर हम बॉटम अप स्टॉक पिकिंग करते हैं, तो इंडिविजुअल स्टॉक को अपने बाय इटसेल्फ देखते हैं। तो एक्चुअली Valuation comfort across the market है, पर बहुत स्टॉक सिलेक्टिव करना पड़ता है। uh, ऐसा नहीं है पहले की तरह जहाँ एक बड़ा फॉल आया और जो भी हम ले वो ऊपर जाएगा, you know, वो, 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 वो परिस्थिति नहीं है अभी। एक्चुअली अभी uh, uh, काफी स्टॉक्स है जो बहुत ओवर वैल्यूएशन में चल रहे हैं, चल रहे हैं और ऐसे भी पॉकेट्स है जहाँ अंडर वैल्यूएशन है, तो हम उधर कंसंट्रेट करते हैं। ज्यादातर अगर हम बॉटम अप करते हैं तो स्टॉक वाइज जाते हैं, तो ऐसा नहीं कि स्मॉल कैप अच्छा है या लार्ज कैप अच्छा है या mid cap. I think valuation comfort stock specific wise है, uh, हमें लगता है।
Absolutely Neil, good morning. Stock specific valuation comfort आपको वाइज नजर आ रहा है और लार्जर इंडेक्सेस की आपने बात कही, लेकिन थोड़ा सा डीप डाइव करते हैं सेक्टर स्पेसिफिक अप्रोच की तरफ। टेक्नोलॉजी पर आपने अपना आउटलुक बताया, पॉजिटिव स्टांस है आपका, Global मार्केट हो चाहे डोमेस्टिक, लेकिन इसके अलावा सेक्टर स्पेसिफिक कहां पर पॉजिटिविटी घरेलू बाजार में नजर आ रही है?
जी, uh, हमें एक्चुअली हम प्राइवेट सेक्टर बैंक्स पे क्वाइट पॉजिटिव है। uh, ऐसा हुआ था कि एक्चुअली पैंडेमिक में जब पैंडेमिक स्टार्ट हुआ तो uh, हमने एक्चुअली अपने एलोकेशन प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में बहुत कम कर लिए थे। We had sold off some private sector banks. वो टाइम uh, मानना था कि uh, देखिए बैंक्स अच्छे हैं, अच्छा लेंडिंग कर रहे हैं, पर अगर रिटेल को लेंड किया है और वो काम पे नहीं जा सकते या पैसा नहीं बना सकते या आमदनी नहीं आती है तो वो लोन पे नहीं कर सकेंगे। तो उसके वो अनसर्टेनिटी की वजह से हमने सेल ऑफ किया था थोड़ा और एलोकेशन कम लाई, कम किए थे। पर अभी हमें लगता है कि बैलेंस शीट क्लीन हो, हो गए हैं, एनपीएस का इतना it's not that bad right now NPS, और वैल्यूएशन कंफर्ट ज्यादा है, तो we are quite positive on private sector banks. उसके अलावा IT में भी uh, मैंने फॉरेन IT की बात की है, पर IT services India में भी काफी अट्रैक्टिव लग रहे हैं वैल्यूएशन वाइज। और ऑटो, ऑटोमोबाइल्स, ऑटो सेक्टर ने लास्ट फोर फाइव इयर्स में परफॉर्म किया नहीं है और अभी हमें लगता है टर्न अराउंड आ, आ जाएगा। तो ये तीन सेक्टर आगे जाके हमको काफी अच्छे लगते हैं।
नील, खराब क्या लग रहा है?
I am sorry,
खराब क्या लग रहा है आपको मार्केट में? खराब क्या लग रहा है?
खराब, हाँ, या यस यस। तो uh, मैंने जो पहले बोला कि ओवर वैल्यूएशंस, पॉकेट्स में ओवर वैल्यूएशंस है, तो हमें कंज्यूमर फेसिंग कंपनीज थोड़े एक्सपेंसिव लग रहे हैं, लाइक एफएमसीजी जो थोड़े एक्सपेंसिव लग रहे हैं, और राइजिंग इंटरेस्ट रेट्स में वी हमने we have to be careful कि कितना हम पे करते हैं स्टॉक के लिए या निवेश करने के लिए कितना पे कर रहे हैं। तो uh, ये टाइम पे स्पेशली जो स्टॉक्स जो हाई पी या हाई वैल्यूएशंस पे चल रहे हैं और हमें लगता है वो कंज्यूमर स्पेस में है, तो हम थोड़ा uh, उसको We are not very positive on that.
Neil की आपने कई Pharma Stocks अपने स्कीम्स में ऐड किए हैं पिछले कुछ हफ्तों और महीनों में। फार्मा एक दो, दो साल के कुछ कंसोलिडेशन से सेलेक्टिवली बाहर आ रहा है और ये एक व्यू है कि शायद प्राइसिंग प्रेशर्स यूएस के भी कम हो रहे हैं। दूसरा, इंडियन मार्केट जो है, जो फार्मा कंपनीज का इंडिया पोर्टफोलियो है, वहाँ बड़ा वाइब्रेंसी है, ग्रोथ अच्छी है, अपॉर्चुनिटी बड़ी है। आपने किस सेगमेंट्स में फार्मा नाम बढ़ाए अपने और आपका क्यों, क्या व्यू बन रहा है, क्यों पॉजिटिव हो गया आप फार्मा पे?
तो फार्मा पे uh, हम पहले से ही थोड़े पॉजिटिव रहे हैं, पर फार्मा में क्या होता है, हमारा बास्केट अप्रोच होता है। इट्स uh, बहुत मुश्किल होता है कि एक फार्मा स्टॉक पे आप बेट करो के और उसको बहुत ज्यादा एलोकेशन दे दो, पाँच सात आठ परसेंट एलोकेशन दे दो आपके पोर्टफोलियो में। हमारा क्या मानना है कि ये एक्चुअली uh, करना काफी मुश्किल है। तो जो हमको क्वालिटीज Pharma Stocks पे, uh, जो, जो हमें क्वालिटीज अच्छे लगते हैं ये Pharma Stocks के, तो uh, हमने एक बास्केट अप्रोच लिया है कि पांच या छह स्टॉक्स हम फार्मा के लिए और वन वन परसेंट एलोकेशन करें, तो उसमें हमारा फार्मा का एलोकेशन होगा। पर एक स्टॉक पे या एक कंपनी पे बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन नहीं रहा है, हमने स्प्रेड आउट किया है। फार्मा हमें काफी ठीक लग रहा है, डिफेंसिव स्टॉक है, डिफेंसिव सेक्टर है जो ऊपर नीचे होते भी काफी डिसेंट कर लेते हैं। तो we are quite positive on pharma also, पर हमें बास्केट अप्रोच चूज किया है इंस्टेड ऑफ इंडिविजुअल स्टॉक्स।
बिल्कुल नील, साथ ही फार्मा सेक्टर पर तो हम देख भी रहे हैं यहाँ पर ग्रोथ जो है ट्रैजेक्टरी बढ़ती हुई नजर आ रही है, लेकिन कंजम्पशन थीम पर भी आप अपनी राय दीजिए, क्योंकि कंजम्पशन स्टॉक्स भी हैं जो काफी अच्छा परफॉर्म भी कर रहे हैं और आगे डिमांड आउटलुक काफी पॉजिटिव नजर आ रहा है।
हाँ, तो डेफिनेटली तो पॉजिटिव्स तो काफी है, पर uh, अगर हम बॉटम अप स्टॉक पिकिंग करते हैं तो उसमें वैल्यूएशन कंफर्ट भी होने चाहिए। तो काफी ऐसे नाम है जो अच्छे किए है लास्ट फाइव सेवन इयर्स बहुत अच्छा किया है, पर अभी अगर बाय इन करने का है तो uh, uh, हमें वैल्यूएशन देखने की है। स्टार्टिंग वैल्यूएशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, you know company बहुत अच्छी हो सकती है, पर अगर आप uh, uh, जो uh, निवेश करते हैं या प्राइस पे करते हैं uh, वो अगर स्टार्टिंग में ही ज्यादा है तो आगे जाके घटने की क्षमता ज्यादा है। तो हमें लगता है कि और हमारा ये मानना है कि वैल्यूएशन जहाँ कंफर्ट होती है हमें वहां हम स्टॉक्स लेंगे। तो जो कंपनी अच्छी रह हो सकती है, पर वैल्यूएशन क्या अच्छा है कि नहीं वो हमारी रिसर्च टीम डिसाइड कर लेती है।
आने से पहले ये बता के जाइए कि आपके जो फ्लेक्सी कैप है, जो आपका मैं अज्यूम कर रहा हूँ एक multi cap kind of portfolio होगा, उसमें अर्निंग्स ग्रोथ आपको नेक्स्ट तीन से पाँच साल आपको बीस परसेंट की अर्निंग्स ग्रोथ की कंफर्ट है इस समय?
आ, तो आ, तो वो एक्चुअली मेरे पास वो नंबर्स है नहीं अभी रेडिली, पर आ, जो भी आ, हमने स्टॉक्स बाय किए हैं या जो भी पोर्टफोलियो में है तो हमें उसमें बहुत ज्यादा कंफर्ट है कि वो अपने पोर्टफोलियो में है।
ब्लेंडेड? जी। हम्म हम्म।
अगर हमें कंफर्ट नहीं होती कि 15% एटलीस्ट ग्रोथ होती है तो वो अपने पोर्टफोलियो में रहती नहीं। इंडिविजुअली मुझे पता नहीं कि एग्जैक्टली कैसा होगा, पर on on a whole I think 15-18% तो होना चाहिए पोर्टफोलियो में, पूरा पोर्टफोलियो।
एब्सोल्युटली नील, आपका बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, आपने top holding sector specific approach और बाजार पर अपनी राय हमारे साथ जो आ, शेयर करने के लिए। तो ये है पराग पारेख के नील पराग पारेख, जो कि बाजार पर अपना आउटलुक और साथ ही अपने पोर्टफोलियो होल्डिंग्स पर कन्विक्शन, कौन से सेक्टर्स पर उन्हें नजर आ रहा है और बाजार पे इस वक्त कौन से थीम्स उन्हें प्ले आउट होते हुए दिख रहे हैं, इस पर विस्तार से बातचीत करते हुए। लेकिन।